असलाम अलेकूम वेलकम बैक टू माय चैनल सितारा फेशन इसके आर आल वीवर्स आज हम आपको यह वाला डिजाइन बताएंगे कैसे बनेगा अगर आप चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आन कर दें वीवर्स आपने इस तरह से बुक्रम ले और इसकी लंबाई जो है वीवर्स वो है अठारा इंच आप अपने पाइंचों के इसाब से लंबाई और चुड़ाई ले सकते हैं तो वीवर्स यह मैंने चर्मा लिया है यहां से यह कपड़ा मैंने थोड़ा सा फोल्डिंग के लिए चोड़ा है उसके बाद आपने आदे इंच पर निशान लगाना है यहां से भी आदे इच पे निशान लगा लें ताकि पटी आपकी बिलकुल सीधी लगे आपने विवर्स इसको इधर से रख लेना है और इसके बिलकुल सेटर में सलाई को चलाना है यह देखें इस तरह से इसको सेट करते जाएं और सिलाई को लगाते जाएं यहां से निकाल देंगे उसके बाद विवर्स आपने एक इंच पे लगानी है एक एक इंच पे लगाएंगे उसके बाद आपने यहां से देखें एक एक इंच पेस की मार्किंग कर लेनी है विवर्स ये देखें निशान विवर्स जरूर लगा लें ताकि ये सीधी लगे आइडिया जो है वो इतना ज्यादा हो नहीं पाता है तो निशान लगाकर ही काम करें तो आपका जो है बिल्कुल खुब्सूरत बनेगा सही है विवर्स इस तरह से आप लगाएं देखें जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ ये मैंने चार लगा ली है चार दूसरी साइट पे भी इसी तरह से लगा लूँगा तो ये देखें विवर्स दोनों जगाओं पे मैंने एक हिसाप से चार चार लगा ली है अभी आपने यहां से एक इंच का निशान लगाना है इतर से वन इंच पे निशान लगा ले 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 वन इंच यह देखें वन इंच प ही रहना है आपने एक पत्टी लगा ले ताहा हूं में ये देखें एक पटी में ने लगा ली है दूसरी भी हम इसको वन वन इंच पर ही एड़ करेंगे निशान लगा लेंगे वन वन इंच पर और फिर हम इसको लगाएंगे तो एक से दो पटीयां विवर्स मैं आपको लगा के दिखाता हूँ बाकी मैं ये काम जल्दी से कंप्लीट कर लूँगा ताके वीडियो ज्यादा लंबी ना हो और हमारी वीडियो को लाइक करा करें अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर करा करें इससे हमारी उसला अवजाई हो जाती है विवर्स अगर चैनल पर फर्स टाइम है तो सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे यूट्व फैमिली का हिस्सा बने ये देखें इस तरह से आपने लगा लेनी है सारी ये देखें वीवर्स ये मैंने लगा ली है अभी सारा आपने भी इसी तरह से कर लेना है उसके बाद ये जो इसका सेंटर में निशान है इदर से इसको कट कर लेंगे तो इस तरह से देखें आपने कट कर लेना है ये दोनों पाइंचों की डिजाइनिंग हमारी रेडी हुई है उसके बाद वीवर्स आपने पाइंचे ले लेने हैं उसको आपने इस तरह से रखना है और यह जो दबाव है इसको सलाई लगा लेनी है ठीक है विवर्स इसकी लंबाई ट्राउजर की आपने चार इंच छोटी कटिंग करनी है चार से पांच इंच ठीक है वैसे मैंने इसकी लंबाई साड़े चार इंच छोटी कटिंग कर रही है तो आप भी उसी एसाप से कर लिजिएगा तो यह देखेंगे जोड लग गया है अभी हम इसको यहाँ पर प्रेस लगाएंगे जोड के उपर ठीक है विवर्स उसके बाद आपने एक तकरीबन 6 इंच ओड़ा कपड़ा ले लेना है जिसकी चुड़ाई हो 6 इंच यहाँ से आदे आदे इंच पे निशान लगा लें नीचे वाला कपड़ा आपने आदा आदा इंच होड़ना है इसको आदे आदे इंच पे निशान लग लेना है तो यह मार्किंग में ने कर लिए विवर्स अभी इसको हम हाफ इंच मोड लेंगे कपड़े को यह देखें यहां से यहाँ 1.5 इंच मोलें पर 1.5 इंच आपने कपड़ा ले ले लेना है DESIGNING वाला जो पीश है वो 1.5 आपने 측ा है आपने स्लाई में ले लेना है इस 측ाम पर आपने 측면 में लगानी है WEवर्स किनारे की जो कपड़ा है उसके उपर तो यह मैंने लगा लिए वीवर्स अभी आपने इसको बैक की तरफ फोल्ड कर देना है इस तरह से और यह देखें इस तरह से आपने इसको फोल्ड करना है यह वाले कपड़े को भी इस तरह से फोल्ड करना है और इसको भी ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करना है और इसके ऊपर press लगानी है तो यह देखें, यह काम मैंने कर लिया है इस कपड़े को मैंने अछए से folding कर लिया है अभी वीवर्स आपने एक किनारे की चलाई लगा देनी है यहाँ से ताके नीचे वाला कपड़ा आपका इस सिलाई के अंदर कवर हो जाए और उपर वाला भी अच्छे से बैलन्स हो जाए यह देखें यह वाली सिलाई आपने किनारे के उपर चलानी है बहुत ही आसानी से यह लग जाएगी विवर्स आप इसको सिंपल तरीके से लगा लें आप हमें सोशल मीडिया पर जोईन लाइक फॉलो कर सकते हैं सारे सोशल मीडिया के लिंक नीचे मैंने दे दी हैं डिस्क्रिप्शन में ठीके विवर्स वहां से आप हमें जोईन लाइक फॉलो कर सकते हैं यह देखें जो इजाफी हो वह आपने कट करना है दागे भी आपने कट कर लेने हैं तो विवर्स यह एक हमारा प्यारा सा वीडियो आपको मिलती रहें और हमारी इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक गर दीजिए तो यह देखें में विवर्स कितना प्यारा सा आप